Madhur Bhashan, लेखक है गुलाब राय। प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दो तीन वाक्य में दीजिए। प्रश्न क, भाषा के द्वारा मनुष्य ने किस प्रकार की उन्नति की है? उत्तर, पशुओं के पास भाषा न होने के कारण वह हजारों वर्ष से जहाँ के तहाँ बने हुए हैं। मनुष्य के पास भाषा होने के कारण उत्तरतर उन्नति करता चला आया है। उसे भाषा और बुद्धि के बल पर पंचमहाभूतों पर विजय मिली। प्रश्न ख, मधुर भाषण किसे कहते हैं? उत्तर, जो भाषण मन को अच्छा लगता है, चित्त को द्रवित कर देता है, वही मधुर भाषण है। मधुर भाषण दो रूठ को मिला देता है। ग, बाणभट्ट ने अपने छोटे लड़के को पुस्तक पूरी करने के लिए क्यों कहा? उत्तर, बाणभट्ट के छोटे लड़के ने एक सूखे पेड़ का वर्णन करके कहा, निरस नीरस तरुवर बिलसती पुरत। उसके मधुर शब्द संयोजन को सुनकर बाणभट्ट ने उसे कादम्बरी पुस्तक पूरी करने को कहा। प्रश्न घ, किन किन गुणों के कारण मनुष्य आदर भाजन बनता है? उत्तर, बातचीत में श्रेष्ठता का ख्याल रखने से मधुरभाषी मनुष्य समाज में आदर भाजन होता है और उसके सफलता के लिए रास्ता साफ हो जाता है। मधुरभाषी कथनी और करनी से सॉरी करनी में साम्य रखकर दूसरों पर प्रभाव प्रभाव डालता है और दूसरों को प्रसन्न भी कर देता है। प्रश्न ओ, मधुर वचन और कटु वचन बोलने वालों को क्या मिलता है? उत्तर, मधुर वचन बोलने वालों को आदर मिलता है, वह रूठे हुए को मना लेता है। कटु वचन बोलने वालों को दुत्कार मिलती है, वह दोस्त को भी दुश्मन बना देता है। प्रश्न च, किसी काम को कराने के लिए सज्जन का पहला कर्तव्य क्या है? उत्तर, किसी काम को कराने के लिए सज्जन का पहला कर्तव्य है कि वह दूसरों के स्वाभिमान की रक्षा करे, इसलिए उसे काम कराने से पहले कृपा और काम होने के बाद धन्यवाद कहना जरूरी है। सज्जन काम कराते समय किसी को नीचा दिखाने वाली बात नहीं करते।
प्रश्न छह, वार्तालाप में व्यापारिक बातचीत और निजी बातचीत में क्या अंतर है? उत्तर, वार्तालाप में व्यापारिक बातचीत और निजी बातचीत में थोड़ा अंतर है। व्यापारिक बातचीत शिष्ट और नपी तुली होती है। निजी बातचीत में आत्मीयता रहती है और अपनी बात पूरी तरह से समझा देना आवश्यक है। नंबर दो, निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर एक या दो वाक्य में दीजिए। प्रश्न क, मनुष्य की सामाजिकता किसके द्वारा कायम रहती है? उत्तर, मनुष्य की सामाजिकता भाषा द्वारा कायम रहती है। प्रश्न ख, कैसा शब्द दो रूठों को मिला देता है और कैसा शब्द दो मित्रों को मन में बेमनुष्य उत्पन्न कर देता है? उत्तर, एक मधुर शब्द दो रूठों को मिला देता है और एक ही कटु शब्द दो मित्र के मन में बेमनश बेमनुष्य उत्पन्न कर देता है। प्रश्न ग, बाणभट्ट की कौन सी किताब अधूरी रह गई थी? उत्तर, बाणभट्ट की किताब कादम्बरी अधूरी रह गई थी। प्रश्न घ, वार्तालाप की शिष्टता से हमें क्या लाभ मिलता है? उत्तर, वार्तालाप की शिष्टता से हमें आदर मिलता है। प्रश्न व, कथनी और करनी में साम्य क्यों आवश्यक है? उत्तर, कथनी और करनी में साम्य शिष्टता के लिए आवश्यकता है। प्रश्न च, मनुष्य कब बद्ध बनता है? उत्तर, वचन के अनुकूल कर्म करने से मनुष्य बद्ध बनता है। नंबर तीन, निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर एक शब्द या एक वाक्य में दीजिए। प्रश्न क, भाषा द्वारा किसकी रक्षा होती है? उत्तर, भाषा द्वारा हमारे ज्ञान और अनुभव की रक्षा होती है। प्रश्न ख, Madhur Bhashan निबंध के लेखक कौन है? उत्तर, Madhur Bhashan निबंध के लेखक गुलाब राय है।
प्रश्न ग, कौन मनुष्य को आदर भाजन बनाती है? उत्तर, वार्तालाप की शिष्टता मनुष्य को आदर भाजन बनाते हैं। प्रश्न घ, मधुर भाषी के लिए किसमें साम्य रखने की आवश्यकता है? उत्तर, मधुर भाषी के लिए कथनी और करनी में साम्य रखने की आवश्यकता है। प्रश्न व, किन किन का सामंजस्य मनुष्य को श्रेष्ठता के पथ पर पहुंचाता है? उत्तर, मन, वाणी और कर्म का सामंजस्य मनुष्य को श्रेष्ठता के पथ पर पहुंचाता है। प्रश्न च, किन किन का योग नहीं हो सकता? उत्तर, हृदय मलिनता और मधुर वचनों का योग नहीं हो सकता। प्रश्न छ, किसकी दो लातें भी सहन की जाती है? उत्तर, दुधारू गाय की दो लातें भी सहन की जाती है। प्रश्न ज, शिष्टता क्या है? उत्तर, वाणी की मधुरता के साथ विनयपूर्ण व्यवहार ही शिष्टता है। प्रश्न झ, किसकी रक्षा सज्जन का पहला कर्तव्य है? उत्तर, अपने से कम स्थिति के लोगों के स्वाभिमान की रक्षा करना सज्जन का पहला कर्तव्य है। प्रश्न नियम, निजी संबंध की बातचीत में किसका अभाव न रहना चाहिए? उत्तर, निजी संबंध के बातचीत में आत्मीयता का अभाव न रहना चाहिए। भाषा ज्ञान। नंबर वन, निम्नलिखित में से विशेषण शब्द को चुनकर लिखिए। इसमें विशेषण है भौतिक, पटु, व्यापारिक, सैद्धांतिक। नंबर दो, निम्नलिखित शब्दों के लिंग बताइए। गंध स्त्रीलिंग, भाव पुल्लिंग, कर्तव्य पुल्लिंग, परंपरा स्त्रीलिंग, भाषा स्त्रीलिंग, भाषण पुल्लिंग, वचन पुल्लिंग, वाणी स्त्रीलिंग, साहित्य पुल्लिंग, उन्नति स्त्रीलिंग।
नंबर तीन, निम्नलिखित के पर्यायवाची शब्द लिखिए। शब्द पर्यायवाची शब्द। मनुष्य का पर्यायवाची शब्द मानव। चित्र, तस्वीर। पुस्तक, किताब। मधुर, मीठा। कटु, कड़वा। आनंद, खुशी। नंबर चार, निम्नलिखित शब्दों के विलोम रूप लिखिए। शब्द, विलोम शब्द या तो विलोम रूप। ज्ञान, अज्ञान। उन्नति, अवनति। सच्चा, झूठा। मधुर, तिक्त। आनंद, निरानंद। मित्र, शत्रु। बड़ा, छोटा। नंबर पाँच, निम्नलिखित शब्दों के प्रयोग से एक एक वाक्य बनाइए। वचन। वचन से वाक्य होगा, हमें मधुर वचन बोलना चाहिए। भाषण। नेता भाषण देते हैं। चाल ढाल। हमारी चाल ढाल अच्छी होनी चाहिए। आदान प्रदान। हम भाषा द्वारा विचारों का आदान प्रदान करते हैं। सामंजस्य। हमारी कथनी और करनी में सामंजस्य रहना चाहिए। इनकार। मैं जाने से इनकार करती हूँ। आत्मीयता। बातचीत में आत्मीयता का भाव होना चाहिए। नंबर छह, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। क, भाषा मनुष्य के विशेष अधिकार है। शुद्ध वाक्य होगा, भाषा पर मनुष्य का विशेष अधिकार है। ख, हृदय का मलिनता और मधुर वचनों में यज्ञ नहीं हो सकता। इसका शुद्ध वाक्य है, हृदय का मलिनता और मधुर वचनों का यज्ञ नहीं हो सकता।
ग, कटुभाषी लोगों में लोग हृदय खोलकर बात करने से डरते हैं। शुद्ध वाक्य होगा, कटुभाषी लोगों से हृदय खोलकर बात करने से डरते हैं। घ, भाव को प्रभावशाली भाषा के व्यक्त कर देना ही साहित्य है। शुद्ध वाक्य, भाव को प्रभावशाली भाषा में व्यक्त कर देना ही साहित्य है। ओ, मधुर वचन दूसरे से सॉरी दूसरे में प्रसन्न भी कर सकते हैं। शुद्ध वाक्य, मधुर वचन दूसरे को प्रसन्न भी कर सकते हैं। नंबर सात, ता प्रत्यय लगाकर शब्द बनाइए। शब्द प्रत्ययुक्त शब्द। सामाजिक, सामाजिकता, मनुष्य, मनुष्यता, प्रसन्न, प्रसन्नता, अशिष्ट, अशिष्टता, मलिन, मलिनता। नंबर आठ, एक प्रत्यय लगाकर शब्द बनाइए। शब्द, प्रत्ययुक्त शब्द। विचार, वैचारिक, नीति, नैतिक, इतिहास, ऐतिहासिक, भूत, भौतिक, समाज, सामाजिक, साहित्य, साहित्यिक, सिद्धांत, सैद्धांतिक, व्यापार, व्यापारिक। Thanks for watching. Please subscribe my channel, like, comment and share.